ओमशान्ति। आपके प्रश्न और हमारे जवाब चलते हैं। मुंबई से संतोष ने पूछा है, मेरा प्रश्न है, मुझे शराब का व्यसन है, रोज़ सवेरे उठता और सोचता हूँ आज नहीं पीऊँगा, लेकिन टाइम होने पर मैं पीता हूँ, आप कुछ उपाय बताएँ। आ, संतोष भाई, आपकी विल पावर बहुत कमज़ोर है, आप जो सोचते हैं वो नहीं कर पाते। इसके लिए मैं आपको सुझाव दूंगा, बहुत सारे राजयोगा सेंटर्स हैं मुंबई में, अगर आप कहीं वहाँ कनेक्ट हो जाएं और सेवन डे कोर्स करें मेडिटेशन का, तो टेक इट गारंटी आपकी विल पावर बहुत बढ़ जाएगी। कुछ दिनों में ही मेडिटेशन जब वहाँ कंटिन्यूस करेंगे, मेडिटेशन से आपको छोड़ना नहीं पड़ेगा, स्वतः ही छूट जाएगा। और दूसरा, क्योंकि आप मुंबई में रहते हैं, आपके लिए फ़ायदेमंद डॉक्टर सचिन विक्रोली सेंटर पे हैं, आप नेट में जाके ढूंढ सकते हैं ब्रह्मा कुमारी विक्रोली, और वहाँ कंटेक्ट नंबर मिल जाएंगे। आप वहाँ विक्रोली सेंटर पे डॉक्टर सचिन से मिलें, डॉक्टर सचिन पाग, तो वो उनकी यूट्यूब में क्लासेस भी आपको मिलेंगी। तो वो व्यसन मुक्ति पर उनको महाराष्ट्र सरकार ने पुरस्कृत किया है। बहुत सारे उन्होंने बॉम्बे तो क्या सारे राष्ट्र भर में आ, लोगों को शराब, बीड़ी, सिगरेट इन सब व्यसनों से मुक्त किया है। उसके रिकॉर्ड रखे हैं जिससे गवर्नमेंट ने उन्हें पुरस्कार दिया है। तो आप उनसे कांटेक्ट करें, वो आपको मेडिसिन भी इसकी देंगे व्यसन मुक्ति की, और मेडिटेशन का भी बड़ा अच्छा तरीका बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है उषा खत्री का। मैं दो साल से बाबा का ज्ञान सुन रही हूँ, पवित्रता भी धारण की हुई थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से अपवित्र विचार आ रहे हैं और पवित्रता भी नहीं हुई। बाबा से माफ़ी भी मांगी, लेकिन बार बार वही गलती हो रही है। मन बहुत परेशान रहता है, अमृत वेला भी अच्छा नहीं होता, दो बजे रोज नींद खुल जाती है, लेकिन बार बार वही गलती, बाबा से रूरवान नहीं हो पाती, मुरली भी सुनने नहीं जाते, सम्मान का अभ्यास भी करते हैं, लेकिन फिर भी मन भारी रहता है। हम्म, लगता है कि बाबा से प्रतिज्ञा करके तोड़ दी, बाबा हमसे नाराज हैं। उषा बहन, नहीं, ये आपकी सोच गलत है, बाबा कभी किसी से नाराज नहीं होते। और नंबर टू, हॉस्पिटल हमेशा होते हैं पेशेंट के लिए, और आपने बड़ी भारी गलती की कि आपने सेंटर जाना छोड़ दिया, मुरली सुनने आप नहीं जा रहे हैं। आपको जाना चाहिए क्योंकि सेंटर जो है वो एक रूहानी हॉस्पिटल है जहाँ, और आपको तो ज़रूर कोई ना कोई पेशेंट रोग हैं, हॉस्पिटल नफ़रत नहीं करता रोगियों से। आप वहाँ जाएंगे, आपको पावर मिलेगी, स्पिरिचुअल एम्पावरमेंट होगी। पास्ट is past, past की गलतियों को बार बार नहीं सोचें, लेकिन वहाँ जाके अच्छी स्पिरिचुअल एम्पावरमेंट लें दीदियों से, तो उससे आ, सब ठीक हो जाएगा। Don't worry. और कहीं आपको अच्छा मौका मिले कुछ योग भट्टी का, Mount Abu या और कहीं आपके लोकल सेंटर पे, तो आपको बहुत उससे ताकत मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संदीप हरियाणा का। मेरी पत्नी एक महीने से उसके घर गई हुई है, उसको मेरे प्रति गलत फहमी हुई है, मैं उसको प्यार नहीं करता, उसे लगता है कि मैं पैसे से प्यार करता हूँ, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है। तो क्या करूँ जिससे उसका मुझ पर विश्वास हो जाए और संबंध मधुर हो? आ, संदीप जी आ, ठीक कह रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा चेक करने की ज़रूरत है। कुछ ना कुछ ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं जिससे उनका विश्वास आपसे उठ गया है, और अगर वो गलतियाँ उन्हें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और उन्हें चेक करें और उन्हें अपनी गलतियों को परिवर्तन भी करें। और फिर भी अगर आपको लगता है कि मेरे बिल्कुल ठीक होने के बावजूद भी उसको मेरे से पर विश्वास नहीं है, तो फिर आप ऐसा कीजिए, आप शुभ करते जाइए, भला करते जाइए, कर भला हो भला, अंत भले का भला, एंड आखिर एक दिन आएगा जो आपकी गुड विशेज उसको विश्वास में पूरा ले आएंगी। तो don't worry. और इसमें थोड़ा सा मेडिटेशन का भी प्रयोग करें। मैं किसी भी सेंटर पे जाके मेडिटेशन का अभ्यास करके उनको आप रेज देंगे, किरणें देंगे, तो उससे भी बहुत ज़्यादा विश्वास में आ जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न ममता मध्य प्रदेश से पूछ रही हैं। ममता बहन पूछ रही हैं कि मैं ग्वालियर से बोल रही हूँ, ज्ञान में चलते हुए चौदह साल हो गए हैं, लेकिन मैं अभी तक कोर्स कराने की पावर नहीं आई। तो मुरली भी दोनों टाइम सुनती हूँ। तो ममता बहन आप क्या कीजिए, थोड़ा सा कभी दीदियाँ जब कोर्स कराती हैं तो उस वक्त आप साथ बैठा करें और उनको ध्यान से आ, सुने कैसे कराती हैं, तो उस पिकअप करें और उसके नोट्स बनाएं और फिर आप प्रैक्टिस करें धीरे धीरे, किसी को, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, किसको वैसे ही कोर्स कराने की, और धीरे धीरे और स्टडी भी करें साप्ताहिक पाठ्यक्रम से, फिर आपको सक्सेस मिल जाएगी। Practice makes a man perfect. Next question Kartik ji पूछ रहे हैं, मैं तीन साल से ज्ञान में हूँ, मेरा आठ लाख का कर्जा हो गया है, आ, वो लोग बहुत प्रेशर कर रहे हैं, वो चुकतू करना है, मेरे पास अभी कोई रास्ता नहीं, कोई रास्ता बताओ। हाँ कार्तिक जी बिल्कुल ठीक है, ये कर्ज तो एक मर्ज है, इसलिए कर्ज लेना हमें शिव बाबा ने मना किया हुआ है वैसे, लेकिन आप ले चुके हैं तो डोंट वरी, हिम्मत नहीं हारें। आप मेडिटेशन करेंगे तो आपको भगवान का साथ मिलेगा। जो लोग प्रेशर करते हैं उनके लिए कुछ प्रसाद भी लेके जाएं और कभी-कभी कुछ स्पिरिचुअल गिफ्ट, उन्हें सच्चाई बताएं कि ये मेरे साथ हो गया है और आ, मेरी भावना ज़रूर है देने की। और फिर आप अगर मेडिटेशन करके प्रयास करेंगे तो आपको मालूम हो कोड़ीपति धीरे-धीरे करोड़पति बन जाते हैं और सब कर्जे उतर जाते हैं। तो डोंट वरी, ईश्वर आपको साथ देंगे, विश्वास करो और मेडिटेशन साथ करो, you will get hundred percent success, आपको पूर्ण सफलता मिलेगी। इंदु व्यास जी ने भोपाल से प्रश्न पूछा है, मेरा एक प्रश्न है, यदि कोई व्यक्ति जन्म से ही बहुत दुखी रहा हो, इस जन्म में उसके मस्तिष्क में पुरानी सारी यादें कटु स्मृति के रूप में हों, तो फिर ये पाँच हजार वर्ष बाद क्या हूबहू रिपीट होगा? इससे तो मन बहुत दुखी होता है। आ, बिल्कुल राइट बात है आपकी इंदु व्यास जी, आ, लेकिन हमें ये पाँच हजार वर्ष का कल्प का सृष्टि चक्र का जो ज्ञान दिया है उसको चलाने की विधि भी शिव बाबा ने बतलाई है कि कभी भी जो बात बीत जाए तो उसको इस ढंग से चलाओ, अरे भाई ये तो अनेक बार लाखों बार हुआ था, इसलिए ये होना ही था, इसको गॉड भी नहीं टाल सकता था, मैं भी नहीं टाल सकता, क्योंकि इट वाज फिक्स्ड, ये मेरे अंदर ड्रामा में पार्ट फिक्स था। इसलिए हाँ, कुछ पॉजिटिव काम करने लगे, मेडिटेशन कुछ और, फिर ज़रूर सोचें कि अगर आज मेरा दिन अच्छा होगा, मैं मेहनत करके बहुत सुंदर बनाऊंगा, तो हर कल्प हर पाँच हजार वर्ष बाद ये अच्छा होता जाएगा। इसलिए इसको पॉजिटिव ढंग से चलाएंगे तो आप सक्सेसफुल होंगे। आ, कृष्णा कुमार जी ने केरला से क्वेश्चन पूछा है, my today question, can yoga help reduce the pain in sinuses and remove the ill effect of alcohol from our body and make our mind peaceful? Yes, definitely Krishna.
You are right, actually yoga can help. Raj Yoga can reduce the pain of not only sinuses but every type of pain and remove the all type of ill effects, not only alcohol, even cigarette and everything. You will get free from all type of ill effects, and there are proof in evidence. There are lakhs of Brahman, BK brothers, sisters who have get free from these type of effects and many type of pain. Only, uh, you have to practice the powerful meditation. Uh, this is the way that you can get, uh, success. तो ये था आपके कृष्ण कुमार जी के केरल का जवाब। वीरेंद्रा जी पूछ रहे हैं, अ, यूपी से, अ, मेरी परेशानी है जब मैं योग में बैठता हूँ मेरा सर बहुत भारी हो जाता है, क्या करना है, मैं क्या करूँ, क्या कारण है? हाँ वीरेंद्र जी, वास्तव में लाखों राजयोगियों का ये अनुभव है, वो योग में बैठते हैं तो रिलैक्स हो जाते हैं और सर भारी हो तो बिल्कुल हल्का हो जाता है। आपकी कुछ शारीरिक कारण भी हो सकता है, आपको चेक कराना चाहिए, कुछ सर दर्द या कुछ और वो तो नहीं है। नंबर टू, आपकी योग की विधि जो है वो अगर यथार्थ है तो आपका सर कभी भी भारी नहीं होगा, क्योंकि योग की विधि जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। विधि अगर ठीक है तो आपकी सिद्धि भी अवश्य होगी। तो आप उसको अच्छी तरह से बहनों से मिलके पुनः योग की विधि सीखने की कोशिश करें। फिर नेक्स्ट है दिनेश्वरा का छत्तीसगढ़ से, जाने अनजाने में मनसा वाचा कर्मणा कहीं ना कहीं विक्रम हो जाता है तो उसका फल हमें भोगना पड़ेगा कि अब पुरुषार्थ बढ़ाकर उसे छुटकारा पा सकते हैं। हाँ दिनेश्वर जी, बिल्कुल ठीक बात है आपकी। जाने अनजाने में जो पाप कर्म होते हैं, ज़रूरी नहीं उसका फल हमें भोगना पड़े। उसके लिए शिव बाबा ने विधि बताई है, ज्वालामुखी योग, पावरफुल योग, आत्मा बिंदु बन के सर्वशक्तिमान शिव बाबा के साथ जब आप पावरफुल योग करते हैं तो उसमें आपके विक्रम उसी ढंग से विनाश हो जाते हैं जैसे लेंस को सूर्य रखने से नीचे, सूर्य के सामने रखते हैं तो नीचे पेपर जल जाता है। इसलिए आप इसमें निश्चिंत रहें, आप प्रयास करें कि किसी तरीके भी आप अच्छा योग करना सीखें। आप किसी भी राजयोगा मेडिटेशन सेंटर पे ज्वाइन करके उस योग की विधि को सीखेंगे तो आपको डेफिनेटली उसमें बहुत ही मदद मिलेगी।
नारायण जी ने एक प्रश्न पूछा है, बाबा ने कहा कल्याण की भावना रख, प्रदर्शन मुक्त भाव, पाप आत्मा संग के बचने और उनकी पहचान कैसे करें, और मध्याजी भाव का अर्थ क्या है? बिल्कुल ठीक है नारायण जी, हमारे श्रीमद् भगवत गीता में कहा मन मना भव मध्याजी भव मद भक्तो भव माम नमस्कुरु, के मन मना भव, मन को मेरी ओर लगा, और मध्याजी भव मेरा पूजा पाठ करने वाला बन, या कुछ भी अर्चना करनी है, मम मद भक्तो भव मेरी भक्ति कर, माम नमस्कुरु मेरे को नमस्कार कर। तो बाबा ने जो ये कहा मध्याजी भव, यहाँ पर बाबा कहते कि बच्चे वर्षे को मन मना भव, एक शिव बाबा को याद करो, और मध्याजी भव माना वर्षे को याद करो। और रह गई बात प्रदर्शन मुक्त भाव, कोशिश करें जब भी किसी का विचार चलने लगे तो उसको एकदम उससे मुक्त हो जाएं, सब चिंतन और परमात्म चिंतन में बिजी रखें अपने को। पाप आत्मा से संग से बचने के लिए उसकी पहचान के परख लें श्रीमत की कसौटी पे, क्या ये बिल्कुल श्रीमत प्रमाण है। अगर उससे बाहर हैं तो फिर एकदम परख के कोशिश करें कि किनारा करें।